Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम एक ऐसे टॉपिक को लेने जा रहे हैं जिसमें काफ़ी डिमांड मेरे पास आ रही थी कि इसके ऊपर एक वीडियो बनाई जाए। लोग बाग जैसे शेयर market में आ तो जाते हैं, लेकिन उनको शेयर market के बारे में, उसकी वर्किंग के बारे में, उसके जो आ, क्या प्रोसीजर है उसके बारे में आइडिया नहीं होता है। तो उसके बारे में मैं आज आपको थोड़ा सा आइडिया देना चाहता हूँ, आपको थोड़ी डिटेल देना चाहता हूँ। ये हमारी कुछ ट्रेंडिंग videos हैं जो जिन videos को आपने बहुत प्यार दिया है। तो अगर आप इन videos को देखना चाहते हैं या शेयर करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में इनके लिंक दे दिए हैं, आप वहां से देख सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं। हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज हमारे इस वीडियो में जो टॉपिक्स मैं कवर करने वाला हूं उसमें उसकी थोड़ी डिटेल ये मैं आपको दे रहा हूं। शेयर market क्या है? सबसे पहली चीज़ होती है जब market में आ जाते हैं, इन्वेस्ट भी कर लेते हैं लोग, लेकिन उनको पता ही नहीं होता शेयर market होता क्या है, काम कैसे करता है, कितने हमारे स्टॉक एक्सचेंजेस हैं, शेयर market में क्या-क्या चीज़ें, किस-किस चीज़ की आप trading कर सकते हैं, क्या-क्या वो एलिमेंट्स हैं जिनके जिसका आप यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब जैसे शेयर market में क्या-क्या चीज़ ट्रेड होती है, जैसे शेयर्स हैं, बॉन्ड्स हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, डेरिवेटिव्स हैं, ये सब चीज़ें इसमें कवर करेंगे। और एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट जो टॉपिक है कि एक अच्छा शेयर कैसे सर्च करें, ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है। market में तो आ जाते हैं, इन्वेस्ट भी कर दिया किसी के कहने से, किसी ने कोई टिप दे दी, इन्वेस्ट कर दिया, लेकिन हमें पता ही नहीं कि हम कैसे सर्च करें। तो उसके बारे में थोड़ा सा बताऊंगा। और एक शेयर market में रिटेल इन्वेस्टर क्या-क्या गलतियां करता है, इसके बारे में भी हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो हम टॉपिक लेने जा लेके जा रहे हैं वो है शेयर market है क्या आखिर। तो शेयर market एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां बायर्स और सेलर्स दिन के एक स्पेसिफिक टाइम दिया गया है, एक आवर्स फिक्स हैं। जैसे सुबह नौ बजे आपकी market खुल जाती है, सवा नौ से नॉर्मल trading स्टार्ट हो जाती है और साढ़े तीन बजे तक ये चलती है। तो एक ही स्पेसिफिक आवर्स हैं जिसके बीच में ही आप trading कर सकते हैं। इसमें जितनी भी लिस्टेड शेयर्स हैं उसी में आप trading कर सकते हैं इस market के थ्रू। लोग अक्सर शेयर market और स्टॉक market शब्दों का परस्पर उपयोग करते हैं। हालांकि दोनों के बीच मुख्य अंतर इस तथ्य में निहित है कि जहां पहले का उपयोग केवल शेयर्स की trading के लिए किया जाता है, वहीं बाद वाला आपको विभिन्न फाइनेंशियल सिक्योरिटीज जैसे बॉन्ड्स, डेरिवेटिव्स, फॉरेक्स आदि का ट्रेड करने की अनुमति देता है। वैसे देखा जाए नॉर्मली जो हम लैंग्वेज में यूज़ करते हैं वो शेयर market और स्टॉक market नॉर्मली दोनों को ही हम यूज़ कर लेते हैं, लेकिन जो डिफरेंस है वो मैंने आपको यहाँ बताया।
स्टॉक एक्सचेंज में क्या करते हैं हम नॉर्मली कि बाई ऑर्डर और सेल ऑर्डर का ऑटोमेटिकली जो स्टॉक एक्सचेंज है, इसमें हम कह सकते हैं कि जो भी एक सॉफ्टवेयर इसके पीछे काम कर रहा है, आपने जैसे बाई ऑर्डर कोई डाला तो और किसी ने सेल ऑर्डर डाला, तो दोनों के प्राइस अगर मैच हो जाते हैं तो वो अपने आप, मतलब उसमें किसी को कुछ नहीं करना होता है, सॉफ्टवेयर कर रहा होता है, वो अपने आप दोनों ऑर्डर्स को मैच करा देता है और वो एग्जीक्यूट हो जाते हैं। आप सीधे स्टॉक एक्सचेंज में सिक्योरिटीज के लिए ऑर्डर नहीं दे सकते हैं। आपको एक रजिस्टर रजिस्टर्ड ब्रोकर के माध्यम से बाई या सेल ऑर्डर देना होगा, जो एक बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो सकता है। ब्रोकर आपके, मतलब जो इन्वेस्टर के लिए बात कर रहे हैं, आपके और स्टॉक market के बीच में एक इंटरमीडिएटरी इंटरमीडिएटरी होता है। मतलब एक तरीके से क्या किए कि आप मान लिया कोई शेयर आप खरीदना चाहते हैं और वो शेयर market में लिस्टेड है, तो आप ये नहीं कर सकते कि आप डायरेक्ट उस शेयर को अपने अकाउंट में या जैसे भी आप नहीं ले सकते उसको। आपको एक प्रॉपर वे में उसमें करना होगा जिसमें एक ब्रोकर होगा आपके बीच में, और मतलब आप होंगे, उसके बाद ब्रोकर होगा, उसके बाद स्टॉक एक्सचेंज होगा जहाँ पे कंपनीज लिस्टेड है। तो ये पूरा एक पाथ होगा, मतलब इसको आप अवॉइड नहीं कर सकते हैं, यही प्रोसेस है। स्टॉक एक्सचेंज में रिटेल या इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स और म्यूचुअल फंड जैसे इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स दोनों हो सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि Retail Investors के लिए कुछ अलग प्रोसेस है और म्यूचुअल फंड्स हैं या इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए कोई अलग प्रोसेस है। सेम पाथ है जो सब एक जैसे ही पाथ को फॉलो करेंगे। अब स्टॉक एक्सचेंजेस कितने हैं इंडिया में? तो भारत में प्रमुख रूप से दो स्टॉक एक्सचेंज है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और दूसरा है Bombay stock exchange. Bombay stock exchange के बारे में थोड़ा सा बताते हैं। 1875 में ये एस्टेब्लिश हुआ और एशिया में सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है और ट्रांजैक्शंस के मामले में भी यह ग्लोबली दसवें स्थान पर आता है। बीएसई के लिए market कैपिटलाइजेशन, शेयर्स की जो कुल संख्या मल्टीप्लाई बाय market प्राइस, ये लगभग ये इसका फॉर्मूला मैंने एक तरीके से आपको बताया है कि शेयर की कुल संख्या और market प्राइस जो भी उसका है उसको अगर हम कैलकुलेट करें तो ये नियर अबाउट 3.5 ट्रिलियन डॉलर होता है। सार्वजनिक रूप से लिस्टेड कंपनीज की कुल संख्या पाँच हज़ार दो सौ पचानवे है। एक दोनों एक्सचेंजेस के लिए एक बेंचमार्क एक तरीके से एक हमने एक स्केल बना दिया है जिससे कि हमें ये पता चले कि इस पर्टिकुलर एक्सचेंज की परफॉर्मेंस को हम कैसे मेजर कर पाएँ। जैसे बीएसई के लिए हमने सेंसेक्स को एक मेजर बना दिया है कि आप आप सेंसेक्स से आइडिया लगा सकते हैं कि बीएसई ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है। उसमें बीएसई के जो टॉप थर्टी स्टॉक्स हैं उसमें सेंसेक्स में शामिल किए गए हैं। तो इनसे हम एक आइडिया ले सकते हैं कि भाई बीएसई जो है वो ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है, क्योंकि इनकी परफॉर्मेंस से उसकी वैल्यू बढ़ती है या घटती है, जो भी रहता है। मतलब कंपनीज का जो शेयर, जितने भी ये तो थर्टी कंपनीज मैंने आपको बताई हैं, इनके शेयर प्राइस की वैल्यू के ऊपर सेंसेक्स डिपेंड करता है। वो अगर इनकी वैल्यू बढ़ती है तो सेंसेक्स भी बढ़ता है और अगर इनकी वैल्यू घटती है तो सेंसेक्स भी घटता है। इसी तरीके से नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है। बीएसई की मोनोपोली को चैलेंज करने के लिए एनएसई या नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को 1992 में लॉन्च किया गया था। मतलब कि सबसे पुराना इंडिया में जो है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ही है, सेकंड नंबर पे हमारा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज आता है जिसको 1992 में लॉन्च किया गया। एनएसई का जो market कैपिटलाइजेशन है 3.4 ट्रिलियन डॉलर है। इसे ग्लोबली नोवा स्थान दिया गया है लार्जेस्ट स्टॉक एक्सचेंज के लिए। इसका जो स्केल हम एक तरीके से कह सकते हैं जिससे जिससे हम एनएसई की परफॉर्मेंस को मेजर कर सकते हैं वो है, उसको नाम दिया गया है निफ्टी। इसमें एनएसई की टॉप 50 स्टॉक्स को, 50 कंपनीज को जो टॉप उस पे आती हैं, मतलब लिस्ट में जो टॉप पे आती हैं 50 कंपनीज हैं, उनको इसमें निफ्टी में शामिल किया गया है। उन कंपनीज की परफॉर्मेंस के ऊपर ही निफ्टी का अप एंड डाउन जो भी होगा वो आपको देखने को मिलता है, जो डिपेंड करता है 50 कंपनीज के ऊपर। ये हैं हमारे स्टॉक एक्सचेंज जिनके ऊपर आप कंपनीज की trading, शेयर मार्केट, शेयर को खरीद सकते हैं या बेच सकते हैं। अच्छा, शेयर market कितने तरीके का होता है? नॉर्मली हमने कभी इस चीज़ पे कभी सोचा ही नहीं कि शेयर market में कोई टाइप्स भी हो सकते हैं। अभी मैं आपको बताता हूँ, शेयर market को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है। पहला है प्राइमरी market और दूसरा है सेकेंडरी market. प्राइमरी market क्या होता है? जैसे आ, कोई कंपनी लिस्टेड नहीं है और वो फंड रेज करने के लिए एक्सचेंज में आना चाहती है पहली बार, तो उस केस में क्या करता है, वो सेबी के पास अपना एप्लीकेशन देते हैं, जो भी प्रोसीजर है वो अलग चीज़ है। लेकिन इसमें क्या है, इसमें वो जब अपना एप्लीकेशन देते हैं आईपीओ के लिए, इसको बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफर। जब कोई कंपनी लिस्टेड नहीं है, उस कंडीशन की बात हो रही है, तो ये सेबी के पास अपना आईपीओ का जो एप्लीकेशन है वो देते हैं, जिसके बाद सेबी उसको अप्रूव करता है। उसके बाद ये सार्वजनिक रूप से market में फंड रेजिंग के लिए आईपीओ अपना लाते हैं और शेयर्स को सेल करते हैं। भाई फंड रेज कैसे किया जा सकता है? ये अपने शेयर्स को सेल करते हैं इन्वेस्टर्स के बीच में, जिसमें Retail Investors हैं और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं, उनके बीच में ये अपने शेयर्स को सेल करते हैं और वहाँ से फंड को रेज किया जाता है। इस फंड से कंपनी अपने जो भी मैन्युफैक्चरिंग है या प्लांट का एक्सपेंड करना चाहते हैं, जो भी उसका अपने डेवलपमेंट में जो भी यूज़ करना चाहें वो इसको कर सकते हैं।
तो इसमें जो इसका जो एक तरीके से सार है वो ये है कि जब कंपनी लिस्टेड नहीं है, वो फर्स्ट टाइम market में आती है और अपने शेयर्स को market में लिस्ट करना चाहती है, उस जो फेज़ है कंपनी का उस उसको हम बोलेंगे प्राइमरी शेयर market. और सेकेंडरी शेयर market क्या होगा? एक बार जब किसी कंपनी की नई सिक्योरिटीज या शेयर्स प्राइमरी market में बेच दिया जाता है तो उस उनका सेकेंडरी स्टॉक market में ट्रेड किया जाता है। मतलब क्या है, एक लिस्टेड कंपनी है, उसका कोई पर्टिकुलर शेयर आप खरीदना चाहते हैं या बेचना चाहते हैं, तो हम उसको नाम देते हैं कि अब आप जो ये ट्रेड कर रहे हैं, बाई या सेल कर रहे हैं, वो एक सेकेंडरी शेयर market में उसको आप बाई या सेल कर रहे हैं। यहाँ इन्वेस्टर्स को मौजूदा market प्राइस पर शेयर्स को बाई और सेल का मौका मिलता है। जैसे आईपीओ में क्या होता है, एक प्राइस बैंड होता है, वो फिक्स होता है, मतलब ये लोअर प्राइस बैंड है, ये अपर प्राइस बैंड है, तो वहाँ पे सब कुछ फिक्स होता है। लेकिन अब क्या है, सेकेंडरी जो शेयर market आ गया, मतलब कंपनी लिस्ट हो गई है, अब आप जो market प्राइस है अब वो ज़्यादा है आईपीओ के रेट से या कम है, जो भी है, अब वो market डिसाइड करेगा उसको कि इसका प्राइस क्या रहेगा। उस कंडीशन में आप उस market प्राइस पर उन शेयर्स को बाई या सेल कर सकते हैं। आमतौर पर इन्वेस्टर्स ये ट्रांजैक्शंस ब्रोकर या ऐसे अन्य माध्यम से करते हैं जो इस प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाते हैं। देखिए, मैंने अभी आपको बताया कि कोई भी शेयर्स की बाई या सेल या कोई भी ट्रेड आप लेना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आप डायरेक्ट शेयर market में नहीं जा सकते हैं। उसके लिए आपको एक ब्रोकर की ज़रूरत पड़ेगी और ब्रोकर आपसे एक अमाउंट लेता है या बैंक से आप उसको अपने पैसे देते हैं और उस अमाउंट से आप शेयर्स को बाई या सेल कर सकते हैं। इसमें बड़ा इजी हो जाता है जब ब्रोकर आपके पास होता है, क्योंकि पहले पहले भी जैसे होता था तो एक ब्रोकर होता था, लेकिन अभी क्या है, सेबी ने काफ़ी स्ट्रीमलाइन बना दिया है। मतलब कोई भी ऐसा नहीं है कि कुछ भी हवा में चल रहा है, सब कुछ एक डिसाइडेड है प्रोसीजर। अच्छा, आप शेयर market में इन्वेस्ट कैसे कर सकते हैं? देखिए, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है कि थोड़ा सा आइडिया तो होता है सबको, लेकिन प्रॉपर नहीं पता होता है कि क्या-क्या चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है और क्या अवेलेबल है market में, कैसे आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो उसमें थोड़ा सा मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। आप सीधे स्टॉक market एक्सचेंज में इन्वेस्ट नहीं कर सकते हैं, आपको ब्रोकर के माध्यम से जाना होगा। फर्स्ट स्टेप, किसी बैंक या ब्रोकिंग फर्म के साथ एक डीमेट अकाउंट, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है डीमेट अकाउंट। डीमेट अकाउंट में क्या है, आप शेयर्स को रख सकते हैं। जैसे आप अमाउंट अपने सेविंग अकाउंट में बैंक में अपना पैसा रखते हैं, उसी तरीके से डीमेट अकाउंट में आप अपने शेयर्स को रख सकते हैं। और एक होता है trading अकाउंट। देखिए नॉर्मली दोनों इकट्ठे ही खुलते हैं, अलग-अलग नहीं खुलते हैं। पहले होता था, अब तो सब इकट्ठा चलता है। trading अकाउंट में क्या करता है, आप ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन आप ट्रेड करने के बाद शेयर्स को जहां रखेंगे वो डीमेट अकाउंट होगा। जब आप बाई ऑर्डर प्लेस करते हैं तो पैसा आपके बैंक अकाउंट से डीमेट अकाउंट में चला जाता है और आप कोई शेयर बेचते हैं तो पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है। इसमें जो क्या होता है, पैसा पहले आपके डीमेट अकाउंट में आता है और वहाँ से फिर आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाता है। तो किसी भी कंपनी का शेयर खरीदने के लिए आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। सबसे पहली है बैंक अकाउंट। एक बैंक में आपका सेविंग अकाउंट होना चाहिए जिससे आप पेमेंट कर पाएंगे। सेकंड चीज़ है डीमेट अकाउंट। जब आप किसी भी कंपनी का शेयर खरीदते हैं तो उस कंपनी में हिस्सेदारी या इक्विटी मिलती है, लेकिन उसके लिए आपके पास कोई प्रूफ भी होना चाहिए जिससे कि अगर फ्यूचर में कोई भी कहीं कोई गड़बड़ हो तो आप बता सकें कि मेरा पैसा इस कंपनी में लगा हुआ है। मतलब एक तरीके से डीमेट अकाउंट एक प्रूफ है। एक शेयर आप कहाँ रखेंगे, तो उस प्रूफ के लिए डीमेट अकाउंट का होना बहुत ज़रूरी है। और trading अकाउंट के लिए आप अगर उस शेयर को बेचना है, खरीदना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको एक trading अकाउंट की ज़रूरत पड़ती है। ये दोनों चीज़ मैंने, अच्छा इसमें जो है डीमेट अकाउंट आप बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में भी ले सकते हैं और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में भी ओपन किया जा सकता है, लेकिन आप ट्रेड दोनों में कर सकते हैं। कोई ऐसा इशू नहीं है कि अगर आपने सिर्फ एनएसई में डीमेट अकाउंट खोला है तो आप बीएसई में ट्रेड नहीं कर सकते। ट्रेड आप दोनों एक्सचेंजेस में कर सकते हैं। इसमें जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है कि स्टॉक market में क्या-क्या ट्रेड हो सकता है। शेयर्स तो हमें सबको पता है कि शेयर्स होते हैं, लेकिन इसके अलावा बॉन्ड्स भी होते हैं जो हम ट्रेड कर सकते हैं। म्यूचुअल फंड्स हैं, वो भी आप स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू ट्रेड कर सकते हैं। म्यूचुअल फंड्स में आप डायरेक्ट म्यूचुअल फंड से भी बाई सेल किया जा सकता है, लेकिन आप स्टॉक एक्सचेंज से भी बाई सेल कर सकते हैं म्यूचुअल फंड्स को। डेरिवेटिव्स भी इसमें ट्रेड किए जाते हैं। ये चार चीज़ें आप शेयर market में ट्रेड कर सकते हैं। सबसे पहले हम शेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं। एक शेयर किसी कंपनी में इक्विटी ओनरशिप की एक यूनिट को रिप्रेजेंट करता है और शेयर होल्डर्स कंपनी को होने वाले किसी भी प्रॉफिट और लॉस को सहन करते हैं। मतलब इसमें क्या होता है, प्रॉफिट तो है ही, उसमें तो सबको अच्छा लगता है, लेकिन अगर कंपनी को लॉस होता है और शेयर प्राइस नीचे जाता है तो वो लॉस भी उसके शेयर होल्डर को ही सहन करना होगा। शेयर का मतलब होता है कि किसी कंपनी में आपकी हिस्सेदारी। अगर आपने किसी कंपनी का शेयर खरीदा है तो इसका मतलब है आप उस कंपनी के कुछ हिस्से के मालिक हैं। कुछ हिस्सा मीन्स जितने भी शेयर्स आपके पास हैं उसकी जो परसेंटेज बनती है टोटल इक्विटी बेस से, उसमें परसेंटेज के आप मालिक हैं, उस कंपनी के ऑनर हो जाते हैं। उस कंपनी में आपका कुछ पैसा लगा हुआ है तो अगर कंपनी प्रॉफिट में जाती है तो आपको भी प्रॉफिट होता है और अगर कंपनी का लॉस होता है तो आपका भी लॉस होता है। मतलब प्रॉफिट के केस में तो क्या होगा, शेयर प्राइस ऊपर जा रहा है तो आपको प्रॉफिट हो रहा है, अगर आप बुक कर लेते हैं तो आपका, लेकिन अगर कंपनी को लॉस होता है या शेयर प्राइस नीचे जाता है तो जो लॉस होगा वो भी आप ही का होगा। आज आप किसी भी कंपनी के शेयर्स को घर बैठे ब्रोकर के द्वारा ऑनलाइन बाई या सेल कर सकते हैं। अब क्या है, सब कुछ ऑनलाइन हो गया है। डीमैट अकाउंट आप खोल लें वो भी सब कुछ ऑनलाइन है, trading अकाउंट भी ऑनलाइन है। तो आप वेबसाइट पे जाएंगे या किसी ऐप के थ्रू आप ये बाई और सेल घर बैठे ही कर सकते हैं। इसका थोड़ा सा मैं एक छोटा सा एग्जांपल लिया है। जैसे मान लिया किसी कंपनी के एक हज़ार शेयर, एक एग्जाम्पल लिया है मैंने, और उसमें से सौ शेयर आपके पास हैं, तो आप उस कंपनी की दस परसेंट इक्विटी के मालिक हैं, मतलब आप उस कंपनी में दस परसेंट के हिस्सेदार हैं। शेयर का प्राइस कैसे बढ़ता घटता है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन होता है। नॉर्मली लोग बाग सोचते हैं पता नहीं क्यों बढ़ रहा है, पता नहीं क्यों घट रहा है, तो उसके बारे में मैं थोड़ा सा बता रहा हूँ। शेयर market में किसी भी शेयर का प्राइस डिमांड और सप्लाई के आधार पर बढ़ता या कम होता है। डिमांड और सप्लाई के आधार पर ही कंपनी के शेयर का मूल्यांकन होता है। अगर किसी कंपनी के शेयर्स में ज़्यादा डिमांड होती है तो सप्लाई कम होती है तो उसके शेयर का प्राइस बढ़ जाता है। ठीक इसी प्रकार जब सप्लाई ज़्यादा होती है और डिमांड कम होती है तो शेयर का प्राइस घट जाता है। मतलब देखिए, आप इसका रीज़न कुछ भी लें, चाहे न्यूज़ है या कंपनी बहुत अच्छे प्रॉफिट में आ गई है, उसका रिजल्ट बहुत अच्छा है, जो भी है, लेकिन मेन जो बेस होगा शेयर प्राइस के घटने बढ़ने का वो यही होगा, डिमांड एंड सप्लाई। जब कोई चीज, कोई न्यूज़ ऐसी पॉजिटिव न्यूज़ आएगी तो क्या होगा, डिमांड एकदम से बढ़ जाएगी, सप्लाई एकदम से रुक जाती है, क्योंकि लोग बाग क्या है फिर सेल नहीं करते क्योंकि न्यूज़ सबको पता चल जाती है। तो वो एक डिमांड और सप्लाई के ऊपर ही सारा खेल होता है शेयर प्राइस का। तो आप जब भी कोई शेयर प्राइस ऊपर नीचे होता है तो जब भी ऐसा होगा तो आपको एकदम से समझ आ जाएगा कि ये डिमांड और सप्लाई का खेल हो रहा है। सेकंड चीज़ है हमारी बॉन्ड्स। किसी कंपनी को लॉन्ग टर्म और प्रॉफिटेबल प्रोजेक्ट्स को शुरू करने के लिए पर्याप्त कैपिटल की आवश्यकता होती है। कैपिटल जुटाने का एक तरीका पब्लिक को बॉन्ड जारी करना है। ये बॉन्ड कंपनी द्वारा किए गए लिए गए लोन को रिप्रेजेंट करते हैं और बॉन्ड होल्डर्स कंपनी के क्रेडिटर बन जाते हैं और कूपन्स के रूप में समय पर इंटरेस्ट का पेमेंट प्राप्त करते हैं। देखिए, शेयर्स क्या होता है कि आपने एक शेयर, कंपनी के शेयर खरीद लिए हैं तो अब जो शेयर प्राइस होगा उसके ऊपर आपका प्रॉफिट और लॉस डिसाइड होगा। लेकिन जो बॉन्ड्स होते हैं, बॉन्ड्स में क्या होता है, कंपनी डायरेक्ट बॉन्ड जब किसी को इशू करती है तो आप अब कंपनी आपकी कर्जदार है, उसकी लाइबिलिटी है, क्योंकि अब वो आ, आप उस कंपनी के क्रेडिटर बन जाते हैं। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि शेयर प्राइस ऊपर होगा तो आपको प्रॉफिट होगा, ऐसा कुछ नहीं, यहाँ सब कुछ फिक्स है। या एक तरीके से कंपनी ने आपसे लोन लिया है। बॉन्ड्स का मतलब होता है कि कंपनी ने आपसे लोन लिया है और उसके बदले में कंपनी आपको इंटरेस्ट पेमेंट करती है या इकट्ठा देती है, जो भी प्रोसेस रहता है उस टाइम पे, तो ये वो होता है। मतलब इसमें क्या है, अगर कभी कंपनी दिवालिया होती है तो आप एक तरीके से कंपनी के क्रेडिटर हैं। सबसे पहले पेमेंट्स जो जिनसे कंपनी ने लोन लिया हुआ है, सबसे पहले पेमेंट उनको की जाती है। शेयर होल्डर सबसे लास्ट में आते हैं। थर्ड चीज जो ट्रेड होती है वो है mutual funds. Mutual funds professionally managed funds होते हैं जो कई इन्वेस्टर्स के पैसे को इकट्ठा करते हैं और कलेक्टिव कैपिटल को विभिन्न फाइनेंशियल सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करते हैं। आप इक्विटी, डेट, हाइब्रिड फंड्स जैसे विभिन्न फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के लिए म्यूचुअल फंड ले सकते हैं। प्रत्येक म्यूचुअल फंड स्कीम ऐसी यूनिट्स जारी करती है जो एक शेयर के समान एक निश्चित वैल्यू की होती है। जब आप ऐसे फंड्स में इन्वेस्ट करते हैं तो आप उस म्यूचुअल फंड स्कीम में यूनिट होल्डर बन जाते हैं।
जब म्यूचुअल फंड स्कीम रिवेन्यू अर्जित करती है तो यूनिट होल्डर्स को वह रिवेन्यू डिविडेंड पे आउट्स के रूप में प्राप्त होता है। इसमें जैसे वहाँ पे शेयर होल्डर था तो यहाँ पे हम एक शब्द यूज कर रहे हैं यूनिट होल्डर। मतलब अगर आप म्यूचुअल फंड में किसी भी स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको यूनिट्स दी जाती हैं, जिस वजह से आपका नाम हो जाता है यूनिट होल्डर। तो इसमें अगर प्रॉफिट होता है किसी पर्टिकुलर स्कीम में तो उस प्रॉफिट को डिविडेंड पे आउट के रूप में यूनिट होल्डर्स को डिवाइड कर दिया जाता है। जितने ऐसे भी यूनिट होल्डर होते हैं उनको डिवाइड कर दिया जाता है। इसमें जो फंड्स होते हैं कई तरीके के होते हैं, जैसे इक्विटी फंड्स होते हैं। तो इक्विटी फंड्स में क्या है, सारा आपका जितना भी पैसा होगा वो इक्विटी शेयर्स में लगेगा। और डेट में क्या होता है, कुछ डेट में चला जाता है, कुछ इक्विटी में, वो सब अलग अलग रेशियो है। वो स्कीम के जो डिटेल आती है उसमें आपको सारी डिटेल मिल जाएगी कि भाई ये कितना परसेंट जो है इक्विटी में लगेगा, कितना परसेंट जो है डेट में लगेगा। अब इसी तरीके से नेक्स्ट है डेरिवेटिव। डेरिवेटिव एक ऐसी सिक्योरिटी है जिसमें बायर्स और सेलर्स सिक्योरिटी की जो प्राइस है उसके बारे में बिल्कुल अपोजिट एक्सपेक्टेशंस रखते हैं। मतलब एक आदमी कह रहा है नहीं आने वाले टाइम में फ्यूचर में इसके प्राइस बढ़ेंगे, और एक कह रहा है कि नहीं इसके प्राइस आने वाले टाइम में कम होंगे। मतलब ये सब कुछ फ्यूचर के ऊपर डिपेंड कर रहा है, लेकिन सोच दोनों की अपोजिट है। एक कह रहा है कि नहीं बढ़ेगा, तो वो सोचता है कि मैं इसको अपने पास रख लूं क्योंकि शेयर प्राइस बढ़ेगा। एक सोच रहा है नहीं आने वाले फ्यूचर में इसका प्राइस डाउन हो जाएगा, तो वो सेल करना चाहता है। तो दोनों के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाता है और उस कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से ही सारा कुछ चलता है इसमें। तो इसमें अगर फ्यूचर में प्राइस बढ़ता है तो जिसने खरीदा है उसको प्रॉफिट होता है, जिसने सेल किया है उसको लॉस होता है। लेकिन अगर इसका उल्टा हुआ तो जिसने सेल किया उसको प्रॉफिट होता है और जिसने बाई किया उसको लॉस होता है। अब हमारा क्या है कि एक शेयर को सर्च कैसे किया जाए, एक अच्छा शेयर आपको कैसे पता चले कि एक अच्छा शेयर है या खराब शेयर है, तो वो कैसे पता चले। कंपनी के पिछले कुछ सालों सालों के प्रॉफिट और लॉस की हिस्ट्री को देखें। सबसे पहले आप देखें कि इनका रिवेन्यू कैसे बढ़ा, कंसिस्टेंट है कि नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि आज इस क्वार्टर में बढ़ गया और पिछले कई क्वार्टर में लॉस था आगे फिर लॉस हो गया, ऐसे ना हो, मतलब एक कंसिस्टेंट हो। तो प्रॉफिट लॉस की हिस्ट्री को देखें। एसेट और लाइबिलिटी पे ध्यान दें, एसेट कितना है इसके पास और लाइबिलिटी कितनी है। कभी-कभी क्या होता है एसेट होता ही नहीं है कंपनी के पास और लाइबिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो उस केस में भी आपको आने वाले टाइम में लॉस ही होने वाला है उसमें। कैश फ्लो स्टेटमेंट पे भी ध्यान दें, क्योंकि जब तक कैश फ्लो कंपनी के पास नहीं होगा, नए प्लांट्स या आ, कुछ एक्सपेंड करना है तो वो नहीं कर पाएगी। तो अगर कैश फ्लो है तो ऐसी कंपनी बहुत अच्छी होती है। बैलेंस शीट को पढ़ना आपको आना चाहिए, आपको पता होना चाहिए मुझे कौन-कौन से पैरामीटर्स इसमें से देखने हैं और कैसे नहीं देखने हैं, क्योंकि बैलेंस शीट अगर आपने पढ़ ली तो आपको पूरी कंपनी के बारे में अच्छे से जानकारी मिल जाएगी कि क्या अच्छा है, फ्यूचर में क्या होने वाला है या अभी फ़िलहाल क्या चल रहा है।
अच्छा, इस किसी भी कंपनी को आप जब सिलेक्ट कर रहे हैं, आपने ये सब कुछ देख लिया है, उसके बाद आप ये चीज़ ज़रूर देखें कि बाज़ार में किस तरीके की न्यूज़ है इसके बारे में। कंपनी ऐसा तो नहीं है कुछ ऐसी निगेटिव न्यूज़ आ रही है जिसकी वजह से फ्यूचर में आपको लॉस हो सकता है, तो इनके ऊपर भी आप ध्यान दें। फ्यूचर ग्रोथ और प्रोडक्ट्स की फ्यूचर डिमांड के बारे में अच्छे से रिसर्च करें। देखिए क्या होता है, बहुत सी चीज़, बहुत सी कंपनी है आज की डेट में उसका जो प्रोडक्ट है बहुत डिमांड में है और आने वाले टाइम में पता चला उसकी कोई डिमांड ही नहीं है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा तो आप नहीं रिसर्च कर सकते, लेकिन कोशिश करें, कुछ ना कुछ आइडिया हो जाता है। अगर आप थोड़ा सा रिसर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा कि नहीं फ्यूचर में ये आ, इसकी डिमांड रहेगी या कम हो जाएगी या इससे ज़्यादा बढ़ने वाली है। ये आपको थोड़ा आइडिया लग जाता है जब आप market में होते हैं, तो इसके ऊपर भी आप ध्यान दें। कुछ फंडामेंटल रेशियोज़ हैं, इसकी वीडियो मैंने एक बना रखी है, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो इसमें फंडामेंटल, उसमें सारी डिटेल में फंडामेंटल्स हैं, जितने भी फंडामेंटल रेशियो आपको market में ज़रूरत पड़ सकती है वो मैंने वहाँ पे इंपॉर्टेंट्स बनाए हैं, सारे नहीं मैंने उसमें कवर किए हैं, जो एक अच्छे शेयर को सिलेक्ट करने के लिए ज़रूरी है वो मैंने वहाँ पे दिए हुए हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो इनको भी आप अच्छे से देखें, उसके बाद ही किसी अच्छे शेयर को सिलेक्ट करें। तो अगर इतनी चीज़ों पे आपने ध्यान दे लिया और उसके बाद आपने किसी शेयर को सिलेक्ट किया तो नो डाउट वो बहुत अच्छा शेयर होगा और आने वाले टाइम में आपको प्रॉफिट देगा। अच्छा, कुछ Retail Investors market में ना कुछ बहुत ही छोटी-छोटी गलतियां होती हैं जिसकी वजह से उनका प्रॉफिट जो है वो कम हो जाता है। मतलब एक जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो तो एक बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट लेके जाते हैं, लेकिन Retail Investors बहुत छोटे से प्रॉफिट में ही उनको अ, संतोष करना पड़ता है कि भाई जो भी है ठीक है, बहुत कम में काम कला, चला लेते हैं अपना, लेकिन वो गलत है। लेकिन अगर आप इन गलतियों पे ध्यान देंगे तो शायद आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है। सबसे पहले जो गलती, सबसे बहुत बड़ी गलती करते हैं और सब करते हैं कि रिसर्च ही नहीं करते हैं। किसी ने कुछ शेयर बता दिया और आंख मीच के उसको बाई भी कर लिया, कोई रिसर्च नहीं, कुछ देखा ही नहीं, कोई बैलेंस शीट नहीं, कुछ नहीं किया, बस किसी ने बताया खरीद लिया। प्रॉफिट हुआ तो बहुत खुशी की बात है, लेकिन अगर लॉस हुआ तो उन्हें पता ही नहीं क्यों लॉस हुआ। तो इस पे आप जरूर ध्यान दें। ओवर trading एक इतनी गंदी आदत है जो हम सभी करते हैं, मैं भी हूँ, जो भी सबके लिए कह रहा हूँ। तो इसमें क्या होता है, बहुत जल्दी जल्दी थोड़े से प्रॉफिट के ऊपर बाई कर लिया, सेल कर लिया, मतलब रुकते ही नहीं है। इतना लालच दिमाग में आता है, जैसे market में आते हैं तो ऐसा लगने लगता है कि बस आज खरीदा और कल को प्रॉफिट होना ही चाहिए हमें, तो फटाफट आज खरीदा, कल सेल किया, आज पर खरीदा। तो ये ना ओवर trading होती है। इसमें मान लिया कभी आपको प्रॉफिट हो भी गया ना, तो क्या होगा कि जो टैक्सेस हैं, ब्रोकरेजेस हैं, उन्हीं से आपका प्रॉफिट माइनस हो जाता है। तो बहुत फ्रीक्वेंटली बाई सेलिंग ना करें।
रिस्क टॉलरेंस पे बहुत ध्यान दें, क्योंकि क्या होता है कभी-कभी किसी बड़े इन्वेस्टर को देख के हम कुछ ट्रेड ले लेते हैं, लेकिन उनकी क्या है रिस्क टॉलरेंस बहुत ज़्यादा होती है, हमारी उतनी नहीं होती है। हमारा जो कैपिटल है बहुत छोटा सा होता है, तो उस पर आप बहुत ध्यान दें, क्योंकि जितना आप टॉलरेट कर पाएंगे ना रिस्क को, उतना ही ट्रेड लें, क्योंकि आप दोनों चीज़ें हैं यहाँ पे, यहाँ प्लस भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है। तो जिसको आप टॉलरेट ना कर पाएँ वो चीज़ ना करें, क्योंकि प्रॉफिट सबको अच्छा लगता है लेकिन लॉस किसी को अच्छा नहीं लगता है। अच्छा, डाइवर्सिफिकेशन पे बहुत ध्यान दें। जब तक आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई नहीं रखेंगे तो आपको कभी भी प्रॉफिट नहीं होगा, क्योंकि क्या होता है कभी-कभी आपने कोई बड़ा ट्रेड ले लिया और एक ही शेयर आपने अपने उसमें पोर्टफोलियो में रखा हुआ है, तो उसमें क्या होता है कि पर्टिकुलर सेक्टर में या पर्टिकुलर शेयर में, पर्टिकुलर कंपनी में कोई ऐसी न्यूज़ आ गई या कुछ गवर्नमेंट पॉलिसीज ऐसी आ गई जिसकी वजह से वो डाउन जा रहा है और आपने डाइवर्सिफाई किया ही नहीं है, तो आप हमेशा माइनस में बैठे हुए हैं, वेट किए जा रहे हैं, तो वो चीज़ नहीं। डाइवर्सिफिकेशन जरूर रखें, market को कभी टाइम ना करें। आपको बिल्कुल किसी को भी नहीं पता market में, चाहे कोई कितनी भी बातें बनाए, किसी को नहीं पता market कब ऊपर होगी कब डाउन होगी, सब अंदाजा है, सब तुक्का मार रहे हैं एक तरीके से। तो market को कभी टाइम करने की कोशिश ना करें, आप इन्वेस्ट करें, अच्छे से रिसर्च करें और वेट करें। जब भी आप किसी ट्रेड को लें तो उसमें एक एग्जिट स्ट्रेटजी जरूर फॉलो करें, जैसे पच्चीस परसेंट है, तीस परसेंट, पचास परसेंट, जो भी आप अपना जितने भी आपका रिस्क टॉलरेंस है उसके हिसाब से आप एक टारगेट जरूर फिक्स करें कि अगर मैं यहाँ पर इसमें एंट्री लेता हूँ तो मैं यहाँ पे एग्जिट करूँगा, या कुछ ऐसे एक अपने रूल्स बनाएं कि पर्टिकुलर ये अगर हुआ या इसका रेवेन्यू इतना डाउन हुआ या इसकी कोई ऐसा न्यूज़, मतलब जो भी है अपने हिसाब से एक रूल बनाया जा सकता है। तो एक एग्जिट स्ट्रेटजी जरूर हो, कुछ भी हो सकती है, ये टारगेट्स भी हो सकता है, कोई न्यूज़ भी हो सकती है या आपकी अपनी ज़रूरत भी हो सकती है, जैसा भी है आप एक एग्जिट पॉलिसी जरूर लें। आंख मीच के ट्रेड ना लें और चुपचाप ना बैठे रहें, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कोई कंपनी अच्छी भी चल जाती है और कोई पता चले आपने देखा ही नहीं कुछ भी, बैठे हैं तो वो अपना लॉस में चले जाते हैं। और कॉन्फिडेंस कभी भी ना करें, कोई भी कंपनी कुछ भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ क्या है देखिए कंपनी एक, एक मैन्युफैक्चरिंग भी हो सकती है या मार्केटिंग भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, गवर्नमेंट पॉलिसीज हो सकती हैं, कुछ भी इफेक्ट डाल सकता है कंपनी के ऊपर। तो ओवर कॉन्फिडेंस नहीं कि बस ये तो बहुत अच्छी है और ये सब कुछ ठीक ही रहेगा और वो उसमें आपको ट्रेड लेके बैठे हुए हैं और फिर लॉस उठा रहे हैं, वो सब ठीक नहीं है। अच्छा, लैक ऑफ पेशेंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पेशेंस रखना ही होगा। ये नहीं आज आपने कोई ट्रेड लिया और आपको लग रहा है अब ये सब बस ऊपर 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 ही जाने वाला है, ऐसा नहीं है। सब हर तरीके की सिचुएशन होगी, नीचे भी जाएगा ऊपर भी जाएगा, पेशेंस होना चाहिए आपके अंदर, क्योंकि डिपेंड बस इसका कर रहा है कि आप न्यूज़ पे ध्यान दें कि किस वजह से ये ऊपर नीचे हो रहा है।
अगर कोई ऐसी न्यूज़ है कि लग रहा है टेम्परेरी है तो बहुत ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, पेशेंस रखें, क्योंकि पेशेंस बहुत ज़रूरी है शेयर market में। अगर कोई कमा पा रहा है शेयर market से तो आप देखेंगे कि वो विदाउट पेशेंस नहीं कमा सकता। तो आज की वीडियो यहीं तक ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर करें। चैनल पे अगर आप नए हैं, वीडियो भी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.